आट बारा दोजार सोला को जालावार में एक संत्रे के उपर जैपूर से अधिकारी ने आकर यहां पर हमें परिस्टिक्षन दिया जिसके बाद में यहां परिस्टिक्षन दिया तो हमने सोचा कि इसके संत्रा प्रोसेसिंग यूनिट के बारे में हमें बताया गया है कि जालावार में इतने संत्रे होते हैं भी जालावार जिल्ले में संत्रा प्रोसेसिंग यूनिट नहीं लगी हुई है तो मुझे जानकर दी डिपार्टमेंट के द्वारा आके आप ऐसा कर लो तो मुझे भी लगा कि यार हम ऐसा कर ला है यहाँ पर किसानों को अच्छा भाव नहीं मिलता है बाहर से जो यहाँ पर आते हैं कम रेट में खरीते हैं बिना ग्रेडिंग वेक्षिंग का माल ले जाते हैं तो मैंने सुचा कि यार मैं क्यों नहीं है यह काम कर लू हमारे यहां से किसान कापी संख्या में डेली प्लांट पर किसान आ रहे हैं और यहां पर ग्रेडिंग वेक्षिंग कराके भार भेज रहे हैं तो उन लोगों कापी करीपन सो से धेर सो रुपे पर मन के हिसाब से बेनिफिट मिल रहा है जैसा कि पहले हम लोग क्या करते थे जो संत्र आता था तो डारेक्ट उसको तोड़ लेते और हाथ से ग्रेडिंग चटाई करके और मंडियों में या या पारी ले जाते थे अब आज इस प्लांट में लगने से हमारे यहां पर किसानों को ग्रेडिंग होती है और ग्रेडिंग में मतलब आगे धुले होती है फिर वो आगे वेक से चड़ता है फिर आगे चलके छटे हो जाती है किशानों को काफी अच्छा भां मिल रहा है क्योंकि दाने के इसाप सही या पारी मंड़ी में खरीते हैं और या पारी जहां कcolor दाना चलता है उस साइच के हिसाब से आगे भेज़ते हैं अब जैसा कि मसीन के अंदर जो वेक्सिंग होता है इस वेक्सिंग का इतना फायदा है किसानों को कि पहले तो क्या होता है कि डारेक्टरी लूज भरते हैं और किसान ले जाज़ते हैं अब वेक्स होने से इसका क्या है कि 15 दिन तक भी ये संत्रलूज पनसे यहता है इसके अंदर और और खराब होने कीanding की संत्ति мनी रहता है वेक्ष होने ते इसका फिनिशिंग रहेकी चमक रहेती इसके इनदर और खराब भी नहीं होता है यह काफी धूर तक भी अगर ले जाए तो किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं आती संत्रे के अंदर और चमक रहती है इसके अंदर और पेसे भी इसे वेक्सिंग होने से पेसे भी अच्छे मिलते हैं करिपन 20% पेसे अधिक मिलने लगे ऐसा वेक् संत्रा प्रोड μας कमपनी बनाएं गई है तो यहां पर कमपनी द्वारा किशानों को संत्रा खरीदेंगे और यहां से खरीद के बाहर भेजेंगे देश उध्य देश में ताकि यहांपर किसानों को इसका ज्यादा से ज्यादा लाब मिल सके